नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। तो हम npcil और BARC के लिए PHYSICS और CHEMISTRY के previous year के क्वेश्चंस कर रहे थे। तो जो भी भाई लोग पहली बार अपने चैनल पर जुड़े हैं, पहली बार अपने वीडियो को देख रहे हैं, अपने चैनल पे जाइए और अपने चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आपको बाकी की क्लासेस और previous year के paper वहाँ पर मिल जाएंगे। तो आज हम जो टॉपिक पढ़ने वाले हैं वो BARC और npcil का फेवरेट टॉपिक है। इसमें से एक नया क्वेश्चन आपका बनता है और previous year के क्वेश्चन मैंने लिए हैं। इस टॉपिक से मैं सारे क्वेश्चन आपको क्लियर कराऊंगा, सारे कंसेप्ट कराऊंगा और इस कंसेप्ट से आपके एक भी क्वेश्चन बाहर जाने वाला नहीं, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन है अपना, एक ए एम यू या one point six six zero into ten to the power minus twenty four gram में रिक्त स्थान के बराबर ऊर्जा होती है, ठीक है। तो पहले तो अपने को देखना है, देखो एक ए एम यू, एक ए एम यू बराबर कितना होता है, one point six into ten to the power minus twenty four gram, ठीक है। ये वैल्यू भी अपने को याद रखनी है। दूसरी चीज़ में है कि इसको केजी में लिखे तो one point six into ten to the power minus twenty seven K G होगा, ठीक है। तो इसमें जो एनर्जी होगी वो कितनी होगी, ऑप्शन डी अपना सही हो जाएगा, नौ सौ इकतीस एम ई वी, ठीक है। ये वैल्यू आपको ध्यान रखनी है, एग्जैक्ट वैल्यू, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपने पास, एक ग्राम पदार्थ के समतुल्य ऊर्जा का परिकलन कीजिए, ठीक है। तो एक ग्राम पदार्थ में कितनी ऊर्जा होगी उसको हम निकालेंगे। आइंस्टीन का जो द्रव्यमान, ऊर्जा द्रव्यमान सापेक्षता का जो, अ, समीकरण था, ई बराबर एम सी स्क्वायर, ठीक है। एम अपने को कितना दिया है, द्रव्यमान कितना दिया, एक ग्राम। एक ग्राम को हम केजी में चेंज करेंगे तो ten to the power minus twenty, uh, ten to the power minus three K G हो जाएगा, ठीक है। और सी, सी यानी प्रकाश का चाल है, three into ten to the power eight इसका स्क्वायर, ठीक है। इसको सोल्व कर लीजिए, क्या आ जाएगा nine into ten to the power sixteen, ठीक है। तो सोलह में से माइनस तीन हुए तो कितना बचा, nine into ten to the power thirteen, ये हो जाएगा जूल। एनर्जी जूल में होती है तो जूल हो जाएगा, ठीक है। इलेक्ट्रॉन वोल्ट भी एनर्जी का ही, अ, मात्रक है, तो ठीक है, वो भी आपको याद रखना है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए अपना सही हो गया, ठीक है। तो इलेक्ट्रॉन वोल्ट के बारे में बात कर रहा था, तो ये भी एनर्जी का ही मात्रक है। तो एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट बराबर कितना जूल होता है आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपने पास, बहुत अच्छा क्वेश्चन है और कंफ्यूजन भरा है। तो इसमें से दो कंसेप्ट बनते हैं। देखिए क्वेश्चन क्या है अपना, अल्फा बीटा गामा की आयनीकरण क्षमता का क्रम क्या है, ठीक है। तो एक तो होती है आयनीकरण क्षमता, ठीक है, एक होती है आयनीकरण क्षमता, एक होती है भेदन क्षमता। ये दोनों पूछी जाती है एग्जाम में, ठीक है। और BARC में दोनों पूछी गई है पहले। तो देखिए आयनीकरण क्षमता जो होती है अल्फा की ज़्यादा होती है, उसके बाद बीटा और उसके बाद गामा की होती है, ठीक है। और भेदन क्षमता, अ, जो होती है सबसे ज़्यादा होती है गामा की, फिर बीटा की, और फिर अल्फा की। तो इसने क्या पूछा है, आयनीकरण क्षमता पूछा है, तो अपना ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, अल्फा बीटा गामा, ठीक है, अल्फा की ज़्यादा होगी, बीटा की, फिर गामा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इसमें मैं तीन कंसेप्ट है, तीनों को क्लियर करवा देता हूँ। देखो जो अल्फा बीटा गामा जो किसी रेडियो एक्टिव जो अभिक्रिया होती है उसमें से निकलते हैं, तो मान लीजिए ये कोई तत्व है, ठीक है, तो इसमें जो जेड यहाँ पर जो मैं लिख रहा हूँ ये है इसकी परमाणु क्रमांक संख्या, ठीक है, जेड, और इसकी द्रव्यमान संख्या हो गई ए। ए यहाँ पर जो लिखा है ये क्या हो गया, द्रव्यमान संख्या। किसी भी तत्व को इस प्रकार से डिनोट करते हैं परमाणु को, ठीक है। तो इसमें कोई रेडियो एक्टिव डीके होगा, जिस मान लो इसमें से अल्फा डीके हुआ, ठीक है, अल्फा डीके हुआ तो इसका जो परमाणु क्रमांक है दो घट जाएगा और इसका परमाणु द्रव्यमान संख्या जो है चार घट जाएगी, अल्फा डीके हुआ तो। पहली चीज़ तो ये हो गई। दूसरी चीज़ हो गई बीटा। बीटा अगर इसमें से डीके होता है, ठीक है, बीटा डीके होता है इसमें से, तो इसकी जो द्रव्यमान परमाणु क्रमांक संख्या है एक बढ़ जाएगी, ठीक है, और इसकी द्रव्यमान संख्या पे कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। तीसरी इसमें गामा, गामा अगर इसमें डीके होता है, गामा अगर डीके होता है तो इसकी न तो परमाणु क्रमांक संख्या पे इफेक्ट पड़ेगा, न ही इसकी द्रव्यमान संख्या पे इफेक्ट पड़ेगा, ठीक है, ये एज इट इज रहेगी अगर गामा डीके होता है, ठीक है। तो अब इस समीकरण में देखिए, समीकरण दिया है आपके पास, तो पहले क्या हो रहा है, आ, पहले कोई भी कण यहाँ पे डीके हो रहा है, तो कौन सा डीके हो रहा है पहला, कि एक परमाणु परमाणु क्रमांक इसका एक बढ़ रहा है, इसका मतलब यहाँ पर बीटा डीके हो रहा है, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए परमाणु क्रमांक दो घट गया और परमाणु द्रव्यमान संख्या दो घट गई, चार घट गई, तो क्या हो गया यहाँ पर अल्फा डीके हो गया और आगे इस पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ा, ठीक है, तो यहाँ पर गामा डीके हो गया, तो बीटा अल्फा गामा, तो ऑप्शन नंबर दो अपना सही हो गया। ये पूरा कंसेप्ट था, मैंने आपको समझा दिया, ठीक है। अब इसमें से कोई सा भी क्वेश्चन बने आप अच्छे से कर लोगे। इस प्रकार के क्वेश्चन तो काफी बार पूछे गए हैं। अपना क्वेश्चन है, एक रेडियोएक्टिव पदार्थ की सक्रिय मात्रा 15 घंटों में कम होकर मूल मात्रा का एक सौ एक बटा चौसठ भाग रह जाती है, इसकी अर्धायु अपने को ज्ञात करनी है, ठीक है। तो एक सिंपल सा फॉर्मूला आपको याद रखना है, एन बटा एन नॉट. एन यहाँ पर क्या है, शेष बचे किसी भी रेडियोएक्टिव अभिक्रिया में शेष बचे परमाणुओं की संख्या या मात्रा, ठीक है। एन नॉट क्या है, प्रारंभ में जो परमाणु मात्रा थी वो, ठीक है, एन नॉट, और बराबर क्या होगा वन अपॉइंट टू की पावर टी, जो भी इसने समय दिया है वो, और टी हाफ यानी इसका अर्धायु काल। अब इसमें देखिए इसने क्या बोला है, मूल आ, कम होकर मूल मात्रा का एक बटा चौंसठ भाग रख जाती है, ठीक है, किसकी मात्रा, सक्रिय पदार्थ की मात्रा। तो अपने पास प्रारंभ में जो परमाणु की संख्या थी या मात्रा थी वो एन नॉट थी। अब इसने बोला है कि जो बाद में जो बची है एन एन की वैल्यू क्या दी इसने, N naught into one upon sixty four है ना, इतनी बची है प्रारंभ की। तो यहाँ पर अपन लिख देंगे N into one upon sixty four, ठीक है। और यहाँ पर इसने टाइम कितना दिया है, कितने टाइम में, पंद्रह घंटे में, पंद्रह घंटे दिया है। टी की जगह पर अपन पंद्रह रख देंगे और टी हाफ यानी अर्धायु काल अपने को इसका ज्ञात करना है, ठीक है। सिंपल सा क्वेश्चन में आपको ये चीज़ याद रखनी। अब एन नॉट से एन नॉट कट गया, ठीक है। नीचे देखते हैं वन अपॉन चौंसठ को मैं क्या लिख सकता हूँ, वन अपॉन टू की पावर सिक्स लिख सकता हूँ, ठीक है। और इधर वन अपॉन टू की पावर पंद्रह अपॉन टी हाफ यानी इसकी अर्धायु काल। अब यहाँ पर देखिए आधार इसका समान हो गया one upon two one upon two, यानी कि इसकी घात जो है वो बराबर होगी, ठीक है, ये दोनों घातें बराबर होगी। तो छः बराबर पंद्रह अपॉन टी हाफ, ठीक है। यहाँ से मैं टी हाफ की वैल्यू निकाल लूँगा तो क्या आएगा, पंद्रह बटा सिक्स, ठीक है, छः दूनी बारह पॉइंट छः बन जाएगा तीस, यानी कि ढाई आवर। तो अपना आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ढाई आवर इसका अर्धायु काल हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन भी इसी प्रकार का है, ठीक है। किसी रेडियोएक्टिव प्रतिदर्श की सक्रियता साढ़े सात घंटे में अपने प्रारंभिक मान का वन अपॉन बत्तीस रह जाता है, प्रतिदर्श के परमाणु की अर्धायु काल अपने को ज्ञात करना, ठीक है। तो इसी प्रकार का क्वेश्चन है। तो एन अपॉन एन नॉट की जगह क्या हो जाएगा, वन अपॉन बत्तीस हो जाएगा। अपन सूत्र लिख लेते हैं पहले, one upon two T upon T half, तो यहाँ पर आ जाएगा एक, एक, एक अपॉन बत्तीस, यहाँ पर एक बटा दो की पावर टी की जगह कितना दिया है इसने, साढ़े सात घंटे, ठीक है। और टी हाफ अपने को क्या करना है, ज्ञात करना है। अब एक बटा बत्तीस को क्या लिख सकता हूँ मैं, एक बटा दो की पावर पाँच इज इक्वल टू इधर क्या है, एक बटा दो की पावर साढ़े सात बटा टी हाफ, यानी इसका अर्धायु काल। अब इधर देखिए ये दोनों आधार समान है तो इसकी जो घात होगी वो भी बराबर होगी, तो पाँच बराबर seven point five upon T half. तो यहाँ से मैं टी हाफ की वैल्यू निकाल लूँगा seven point five upon five, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा, पाँच एकम पाँच पॉइंट, ये हो जाएगा आपके पाँच, ठीक है, यानी कि डेढ़ आवर, वन पॉइंट फाइव आवर इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। तो ये वाला सूत्र आपको याद रखना है, इस वाले सूत्र से सारे क्वेश्चन आपके सोल्व हो जाएंगे इस तरह के, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी विद्युत चुंबकीय तरंग है, ठीक है। तो अल्फा तो कण है, बीटा भी कण है, तो गामा जो है ये क्या है, विद्युत चुंबकीय तरंग है, ये आपको ध्यान रखना है। गामा क्या है, विद्युत चुंबकीय तरंग है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूर्य में ऊर्जा का कारण क्या है? सूर्य में जो ऊर्जा का कारण है वह है परमाणु संलयन अभिक्रिया, यानी नाभिकीय संलयन अभिक्रिया होती है, ठीक है। या फिर इसको ताप नाभिकीय अभिक्रिया भी बोलते हैं, ताप नाभिकीय अभिक्रिया भी इसको बोलते हैं। इसकी जगह नाभिकीय संलयन की जगह भी आपको ये भी ऑप्शन देखने को मिल सकता है, BARC में यही लिख के पूछा गया था, ठीक है। नाभिकीय संलयन अभिक्रिया नहीं था, ताप नाभिकीय अभिक्रिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अल्फा कण के समान है, तो इनमें से किसके समान है अल्फा कण? हीलियम नाभिक, एक हाइड्रोजन नाभिक, एक प्रोटॉन या एक प्रोजेट्रॉन, ठीक है। तो अल्फा कण जो होता है हीलियम का नाभिक होता है। क्या होता है अल्फा कण? अल्फा कण हीलियम का नाभिक, यानी हीलियम के जो बाहरी कोश में जो दो इलेक्ट्रॉन होते हैं उस दो इलेक्ट्रॉन को आप निकाल दो तो ये क्या बन जाएगा? अल्फा कण बन जाएगा, ठीक है। हीलियम का नाभिक क्या होता है? अल्फा कण होता है। ऑप्शन नंबर ए अपना सही हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपने पास, किसी रेडियोएक्टिव प्रतिदर्श में हजार परमाणु हैं जिनके लिए अर्धायु टी है, तब कितने परमाणु टी बटा दो समय पश्चात शेष रहेंगे, ठीक है। इसने क्या दिया है, एन नॉट क्या दिया है, इसमें एन नॉट हजार परमाणु दिए हैं और टी इसका अर्धायु काल है, ठीक है, टी हाफ यानी टी इसका अर्धायु काल दे दिया और टी कितना दिया है इसने, समय टी अपॉन हाफ दिया है, ठीक है। अपने को ज्ञात करना है शेष बचे हुए परमाणु या उसकी मात्रा ज्ञात करनी है। तो शेष बचे हुए परमाणु या उसकी मात्रा एन हो गया, एन नॉट अपना क्या हो गया, प्रारंभ में परमाणु की संख्या हो गई, इज इक्वल टू एक बटा दो टी अपॉन टी हाफ, ठीक है, ये अपना सूत्र होता है। तो एन की जगह मैंने एन रखा दिया, ठीक है, एन इस एन नॉट को मैं इधर ले जाऊंगा, तो इसकी वैल्यू कितनी है, हज़ार, तो ये हज़ार हो गया इंटू एक बटा दो, टी की जगह कितना दिया इसने, टी बटा दो upon T half, T half की जगह कितना दिया है, टी, अर्धायु कितना दिया है, टी दिया है, तो टी से टी कैंसिल हो जाएगा, ये बचेगा एक हज़ार इंटू एक बटा दो की पावर एक बटा दो, यानी कि वन अपॉन रूट टू, तो एक हज़ार into one upon root two, ठीक है। तो इसको सॉल्व करूंगा मैं, तो वन अपॉन टू की जो, अ, रू-, रूट टू की जो वैल्यू होती है, इधर देख लीजिए, वन अपॉन रूट टू की जो वैल्यू होती है वो कितनी होती है, zero point seven zero seven. तो इसको मैं एक हज़ार से गुणा कर दूंगा, ठीक है, तो ये कितना आ जाएगा अपने पास, सात सौ सात, ठीक है। तो बचे हुए परमाणु की संख्या कितनी हो गई, सात सौ सात हो गई, ऑप्शन नंबर ए अपना सही हो गया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेडियो कार्बन डेटिंग तकनीक का प्रयोग आयु के अनुमान लगाने के लिए किया जाता है। किसके आयु के अनुमान लगाने के लिए किया जाता है? तो जीवाश्मों की आयु जो है रेडियो कार्बन डेटिंग तकनीक द्वारा की जाती है आयु का, ठीक है। तो इसमें कौन सा तत्व उपयोग में लिया जाता है? इसमें कार्बन का जो सी बारह जो समस्थानिक है ये उपयोग में लिया जाता है, रेडियो एक्टिव समस्थानिक होता है सी ब-, सी चौदह, ठीक है।
बारह मैंने गलत बोल दिया, सी चौदह है, ठीक है। और चट्टानों के आयु ज्ञात करने के लिए यूरेनियम डेटिंग विधि का उपयोग किया जाता है। यूरेनियम डेटिंग विधि चट्टानों की आयु ज्ञात करने के लिए, ठीक है। ये दोनों चीजें आपको याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समान संख्या में न्यूट्रॉन वाले लेकिन विभिन्न द्रव्यमान संख्या वाले नाभिक को क्या कहते हैं, ठीक है। या नहीं है, क्या है, क्या कहते हैं, तो उनको बोलेंगे हम सम न्यूट्रॉनिक। न्यूट्रॉन समान है मतलब सम न्यूट्रॉन हो गए, सम न्यूट्रॉनिक हो गए, ठीक है। और समस्थानिक किसको बोलते हैं? समस्थानिक ऐसे परमाणु होते हैं जिनकी परमाणु संख्या तो समान होती है लेकिन उसका परमाणु भार अलग-अलग होता है, ठीक है। जैसे सी ट्वेल्व, इसकी परमाणु संख्या समान है लेकिन परमाणु संख्या द्रव्यमान संख्या इनकी भिन्न भिन्न है, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इनकी परमाणु संख्या सभी के समान है लेकिन परमाणु द्रव्यमान संख्या इनकी अलग अलग है। इसी तरह हाइड्रोजन के तीन समस्थानिक होते हैं, ठीक है, प्रोटियम, ड्यूटेरियम और ट्रिटियम, ठीक है। इनकी परमाणु क्रमांक संख्या सभी की समान है और परमाणु द्रव्यमान संख्या इनकी सभी की अलग अलग है। इन तीनों के बारे में मैंने अच्छे से आपको बताया है chemistry वाले लेक्चर, ठीक है। और समभारिक क्या होते हैं? जिनकी परमाणु द्रव्यमान संख्या समान होती है लेकिन परमाणु क्रमांक अलग अलग होते हैं, ठीक है। और इसका जो एग्जाम्पल है आप कमेंट बॉक्स में लिख दें, समभारिक का एग्जाम्पल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अल्फा कण पर चार्ज प्रोटॉन के चार्ज का कितना गुणा होता है? अभी मैंने आपको अल्फा कण बताया था कि हीलियम का नाभिक होता है, ठीक है। हीलियम जो परमाणु होता है, ठीक है, हीलियम परमाणु होता है उसके बाह्य कक्ष में दो इलेक्ट्रॉन होते हैं। दो इलेक्ट्रॉन निकालेंगे तो इस पे चार्ज कितना आ जाएगा, प्लस टू ई के बराबर आ जाएगा, ठीक है। और प्रोटॉन पे जो चार्ज होता है प्लस ई के बराबर होता है, ठीक है। तो ये जो है इसका दो गुना हो गया, इसका मतलब अल्फा कण पर प्रोटॉन के चार्ज का कितना गुना हो गया, दो गुना हो गया। ऑप्शन नंबर बी सही हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन अपने पास है, अर्धायु और क्षय नियतांक लेमडा के बीच संबंध क्या होगा, ठीक है। तो इनके बीच जो संबंध होता है, लेमडा ले लीजिए या फिर अर्धायु ले लीजिए, अर्धायु is equal to zero point six nine three upon lambda ये होता है, या फिर अर्धायु into lambda is equal to log two लिख लीजिए। ये जो होती है लॉग टू की वैल्यू होती है, ठीक है, लॉग टू। इसमें ऑप्शन में अपने को क्या दिया है, लेमडा इंटू टी यानी इसका अर्धायु काल, ठीक है, और is equal to log two, option number B अपना सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्यूरी रिक्त स्थान का प्रतिनिधित्व करता है, है ना। तो एक क्यूरी is equal to कितना होगा, रेडियो एक्टिविटी की इकाई है क्यूरी, ठीक है। तो इसका एक क्यूरी is equal to कितना होगा, three point seven into ten to the power ten becquerel, becquerel या डिसइंटीग्रेशन पर सेकंड, या इसको ये भी बोल दो बेक्यूरल की जगह आप ये भी लिख सकते हैं डिसइंटीग्रेशन पर सेकंड या फिर विघटन पर सेकंड, ठीक है, ये भी आप इसको बोल सकते हो। तो ऑप्शन नंबर बी अपना सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेडियोधर्मिता की खोज किसके द्वारा की गई थी? तो रेडियोधर्मिता की खोज जो की गई थी वो हेनरी बेकेरेल द्वारा की गई थी, ठीक है। और रदरफोर्ड ने किसकी खोज की थी? प्रोटॉन की। प्रोटॉन और स्वर्ण किरण प्रयोग द्वारा इसने नाभिक की खोज भी की थी, ठीक है। और जे जे थॉम्सन ने की थी इलेक्ट्रॉन की खोज, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेडियम की खोज किसने की थी? रेडियम जो है एक रेडियोएक्टिव तत्व है, तो इसकी खोज किसने की थी? इसकी खोज की थी ऑप्शन नंबर सी सही हो गया, पियरे और मैडम क्यूरी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, न्यूट्रॉन की खोज किसने की थी? तो न्यूट्रॉन की खोज की थी जेम्स चैडविक, ठीक है। रदरफोर्ड ने प्रोटॉन और नाभिक की खोज की थी, मैंने बता दिया है। थॉम्सन ने इलेक्ट्रॉन की खोज की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, परमाणु रिएक्टर आधारित है। परमाणु रिएक्टर जो होता है कौन सी जो अभिक्रिया इस पर आधारित होता है? तो परमाणु रिएक्टर जो होता है नाभिकीय विखंडन पर आधारित होता है। ऑप्शन नंबर बी अपना सही हो गया। नाभिकीय विखंडन भी कौन सा? नियंत्रित वाला, नियंत्रित नाभिकीय विखंडन, ठीक है। अनियंत्रित हो जाएगा तो वो नियंत्रित नहीं होगा और परमाणु बम बन जाएगा, ठीक है। तो नाभिकीय विखंडन नियंत्रित वाला परमाणु रिएक्टर पर इसमें काम में लिया जाता है। न्यूट्रॉन की खोज किसने की थी? ये वाला क्वेश्चन रिपीट हो गया, अपन ने देख लिया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चार अर्ध आयुओं के पश्चात किसी रेडियोएक्टिव पदार्थ की कितनी मात्रा अवशेष रह जाएगी? यानी कि इसकी जो टाइम दिया है कितना दिया है? चार अर्ध आयु के बराबर है, ठीक है। चार अर्ध आयु के बराबर टाइम दिया है, ठीक है। तो अभी अपना जो अभी शेष जो मात्रा रहेगी, प्रारंभिक जो पदार्थ था उसकी कितनी गुना रहेगी, तो अपन ऐसे निकाल सकते हैं, N upon N naught is equal to one upon two की power T upon T upon T half, यानी इसका अर्धायु काल, ठीक है। वैल्यू अपने को किसकी निकालनी, एन की निकालनी है, कितनी प्रतिशत रहेगी, एन नॉट की कितनी प्रतिशत रहेगी, तो एन नॉट का परसेंट निकाल लीजिए, one N upon N naught का, तो one upon two into T की जगह कितना है, four T half, four T half upon ये अर्धायु काल ऐसा लिख दिया मैंने, तो अर्धायु काल से अर्धायु काल कर जाएगा, इसकी वन अपॉन टू की पावर फोर इंटू हंड्रेड, क्योंकि परसेंटेज निकालना है, ठीक है। तो वन अपॉन टू की पावर फोर कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा आपके दो दूनी चार, चार दूनी आठ, आठ दूनी सोलह, तो ये हो जाएगा हंड्रेड अपॉन सोलह परसेंटेज, है ना। तो परसेंटेज में कितना आ जाएगा, सोलह छः की छिन्न में सोलह दूनी बत्तीस, सोलह पंजे अस्सी, ठीक है, six point two five percent, option number B अपना सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो नाभिकों की त्रिज्याओं का अनुपात वन अपॉन या वन अनुपात दो, इनकी द्रव्यमान संख्याओं का अनुपात लिखिए, ठीक है। तो नाभिक की त्रिज्या और उसके द्रव्यमान में जो संबंध रहता है R is equal to R naught, ये समानुपाती होता है, या फिर इसको इज इक्वल टू लिख लीजिए, R is equal to R naught A की पावर वन बाई थ्री, या फिर समानुपाती आर समानुपाती ए की पावर वन अपॉन थ्री, ठीक है। तो अपने को दिया है इसको आर वन मान लीजिए, इसको ए वन मान लीजिए, इसको आर टू समानुपाती ए टू का समानुपाती आर वन, are to समानुपाती ए टू की पावर वन अपॉन थ्री, ठीक है। तो इन दोनों को भाग कर दीजिए तो ये आ जाएगा R one upon R two is equal to A one upon A two, ठीक है, की पावर वन अपॉन थ्री। अब अपने को अनुपात किसका ज्ञात करना है, इन दोनों का, तो इसका वन अपॉन थ्री को इधर ले जाएंगे तो इसका क्यूब हो जाएगा, ठीक है, R one upon R two का cube is equal to A one upon A two, अपनी वैल्यू यहाँ पर आ जाएगी। आर वन का वैल्यू कितना है, इसको अनुपात को आ, मतलब भाग कर लीजिए, वन अपॉन टू बोल दीजिए या फिर वन अनुपात दो बोल दीजिए, बात एक ही है, ठीक है। तो वन अपॉन टू रखेंगे तो ये हो जाएगा A one upon A two is equal to one upon two का क्यूब कितना होगा, वन अपॉन एट, ठीक है। तो ये हो जाएगा वन अनुपात आठ, ऑप्शन नंबर डी अपना सही हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बीटा साई द्वारा ट्रिशियम की अर्धायु कितनी दी है, अर्धायु अर्धायु अपने को दी है साढ़ा बारह वर्ष, ठीक है। और टी समय कितना दिया है, पच्चीस वर्ष। पच्चीस वर्ष बाद शुद्ध ट्रिशियम के एक नमूने का कितना अंश अविघटित रहेगा, अविघटित रहेगा मतलब अविघटित परमाणु के बचे हुए परमाणु एन अपने को ज्ञात करना है, ठीक है, यानी कि एन का जो अपने को रेशियो है वो ज्ञात करना, अंश ज्ञात करना है किसके रेस्पेक्ट में, एन नॉट के रेस्पेक्ट, ठीक है। तो N upon N naught is equal to one upon two की पावर वन अपॉन टू की पावर कितना है, टी पहले आएगा, T upon T half, T half कितना दिया है, साढ़े बारह, ठीक है। तो पच्चीस में साढ़े बारह का भाग लगाएंगे दो आएगा, तो N upon N naught is equal to one upon two की पावर ये कितना आया, दो आया, तो ये हो जाएगा वन अपॉन फोर। तो ऑप्शन नंबर बी अपना सही हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेडियम के एक आइसोटोप की अर्धायु सोलह सौ वर्ष है, इसका एक बटा चौसठवां भाग कितने वर्ष में शेष रहेगा, ठीक है। तो अभी अपने को अर्धवायु दी है, अर्धायु कितने हैं, सोलह सौ वर्ष, ठीक है। अब अपने को क्या ज्ञात करना है, कितने वर्ष में शेष रहेगा, यानी टी अपने को ज्ञात करना है, ठीक है। तो एन अपॉन एन नॉट तो अपने को कितना दिया है, एक अपॉन चौंसठ दिया है, ठीक है। तो डायरेक्ट कर लिए इसको, मैंने बता दिया है ये तीन चार बार फॉर्मूला, ठीक है। तो एक अपॉन चौंसठ लिख दिया, एन अपॉन एन नॉट की जगह वन अपॉन टू की पावर कितना आएगा, टी अपने को याद करना है, और टी हाफ कितना दिया है, अर्धायु सोलह, ठीक है। अब इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, वन अपॉन चौंसठ को वन अपॉन टू की पावर सिक्स, इधर वन अपॉन टू की पावर टी अपॉन सोलह सौ, ठीक है। तो ये दोनों बराबर हो जाएंगे क्योंकि इनका आधार समान है। Six is equal to T upon सोलह सौ। यहाँ से टी की वैल्यू निकालूंगा मैं तो सोलह सौ से छः गुणा हो जाएगा तो सोलह छः की छियानवे यानी नौ हज़ार छः सौ वर्ष। ऑप्शन नंबर बी अपना सही हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब इसमें सही नियतांक ज्ञात करना है, एक, एक माध्य आयु ज्ञात करना है, ठीक है। तो मैं आपको संबंध बता देता हूँ। अभी मैंने संबंध बताया था अर्धायु और सही नियतांक में संबंध बताया था मैंने zero point nine six nine three upon lambda, ठीक है। और माध्य आयु काल जो होता है टी वन अपॉन लेमड़ा होता है, ठीक है। ये दोनों मैंने आपको बता दिए हैं, तो इससे अपन वैल्यू कैलकुलेट कर लेंगे। सबसे पहले वैल्यू कैलकुलेट करते हैं अपन किसकी, सही नियतांक की। सही नियतांक की करनी है तो टी हाफ नीचे आ जाएगा और सही नियतांक इधर सामने आ जाएगा, ठीक है। ये सही नियतांक आ गया, टी हाफ यानी अर्धायु काल नीचे आ गया। अर्धायु काल कितना दिया है, सोलह सौ वर्ष दिया है, तो जीरो पॉइंट सिक्स। अब इसको देखिए, जीरो के बाद तीन पॉइंट लगाए तो मैं इसको पॉइंट को हटा दे रहा हूँ, into ten to the power minus three आएगा। लेकिन इधर सोलह सौ में बटा करना पड़ेगा मुझे, क्योंकि ये अर्धायु का बटा करना पड़ेगा। तो ये जो दो जीरो है मैं ऊपर ले जाऊंगा, तो माइनस तीन तो यहाँ रहेगा ही और माइनस तीन तो यहाँ रहेगा ही, ये तीन पॉइंट, पॉइंट के बाद तीन अंक आ रहे हैं, ठीक है। और ये दो जीरो मैं ऊपर ले जाऊंगा तो ये क्या हो जाएगा, ये माइनस फाइव हो जाएगा, तीन, तीन और दो माइनस फाइव हो जाएगा, ठीक है। अब सोलह का भाग दीजिए इसमें, सोलह चौक चौंसठ, पाँच बचे सोलह तिया अड़तालीस और फिर पाँच बजे सोलह तिया अड़तालीस into ten to the power minus five, ये हो जाएगा आपके पर ईयर, ठीक है। इसकी जो यूनिट होती है सही नियतांक की पर ईयर होती है, ठीक है। तो ये अपनी वैल्यू आ गई फर्स्ट वाले की। अब माध्य आयु अपने को जो मैंने सूत्र बताया T is equal to one upon lambda, तो लेमड़ा की वैल्यू रख के ये लेमड़ा की वैल्यू आ गई, यहाँ पर लेमड़ा की वैल्यू रखेंगे तो माध्य आयु आ जाएगी। लेकिन अपना जो ऑप्शनल क्वेश्चन है, अपना काम यहीं पे हो रहा है एक वैल्यू कैलकुलेट करने से ही। देखिए ये जो वैल्यू है यहाँ पर है केवल, तो ये ऑप्शन नंबर बी अपना सही हो जाएगा और कहीं भी ये वैल्यू दिख नहीं रही है, ठीक है। तो ये ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। ये जो है आपके माध्य आयु आ जाएगा, आप यहाँ पर लेमड़ा की जगह पर ये वैल्यू रख के कैलकुलेट कर लेना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, परमाणु के नाभिक में होती है, ठीक है। परमाणु के नाभिक में क्या होता है, न्यूट्रॉन और प्रोटॉन परमाणु के नाभिक में होते हैं, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन जो है आपको याद करना है, न्यूट्रॉन और प्रोटॉन की संख्या और परमाणु द्रव्यमान की संख्या ज्ञात करनी है। एक तत्व दे दिया है, अभी मैंने आपको बता दिया है कि तत्वों को कैसे डिनोट करते हैं या फिर परमाणु को कैसे डिनोट करते हैं। तो ये जो कोई परमाणु है तो यहाँ पर जो आएगा, यहाँ पर क्या आएगा इसका परमाणु संख्या। तो परमाणु जो संख्या होती है, परमाणु क्रमांक संख्या, वो क्या होती है, देखिए परमाणु क्रमांक संख्या क्या होती है, जो इसमें प्रोटॉनों की संख्या होती है वही इसकी परमाणु क्रमांक संख्या होती है, ठीक है। तो यहाँ पर आ जाएगा परमाणु क्रमांक संख्या, यहाँ पर परमाणु द्रव्यमान संख्या, ठीक है। और परमाणु द्रव्यमान संख्या क्या होती है, उसमें उपस्थित न्यूट्रॉन और प्रोटॉन का योग होता है, ठीक है। तो अब यहाँ पर परमाणु क्रमांक संख्या कितनी दे रखी है, 26 दे रखी है, इसका मतलब इसमें प्रोटॉन की संख्या कितनी होगी, 26, ठीक है। और ये जो परमाणु द्रव्यमान संख्या कितनी दे रखी है, तिरसठ दे रखी है, तो दो चीजें अपनी फाइंड हो गई। तीसरा अपने को क्या ज्ञात करना है, न्यूट्रॉन। तो ए की वैल्यू अपने पास है, पी की वैल्यू यानी प्रोटॉन की संख्या की वैल्यू अपने पास है, न्यूट्रॉन की संख्या अपन ऐसे ज्ञात कर सकते हैं। पी को इधर ले जाइए, न्यूट्रॉन इज इक्वल टू परमाणु द्रव्यमान संख्या तिरसठ है और प्रोटॉन की संख्या छब्बीस है, ये कितना हो जाएगा अपना, न्यूट्रॉन की संख्या सैंतीस हो जाएगा, ठीक है। तो न्यूट्रॉन की संख्या कितनी हो गई, न्यूट्रॉन की संख्या हो गई अपने पास सैंतीस ये, ठीक है। और प्रोटॉन की संख्या पूछा है, क्रमशः पूछा है, ठीक है, ध्यान रखना, उल्ट सीध मत लगा देना। प्रोटॉन की संख्या कितनी है इसमें, छब्बीस है, तो ये छब्बीस हो गया। और परमाणु द्रव्यमान संख्या कितनी है, तिरसठ, तो ये तिरसठ हो गया, ठीक है। तो ये कंसेप्ट मैंने पूरा अच्छे से आपको समझा दिया है, क्वेश्चन जो न्यूमेरिकल वाले हैं वो भी समझा दिए हैं, तो इससे बाहर आपका कोई क्वेश्चन जाएगा नहीं। तो वीडियो पसंद आया तो लाइक कर दीजिए, और अपने जो भी भाई लोग BARC की तैयारी कर रहे हैं उनका एग्जाम है बहुत जल्दी आने वाला है, और इस टॉपिक से आपका एक क्वेश्चन जरूर बनेगा, उनको अपना चैनल शेयर कर दीजिए और सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you.